A solid sphere of mass m and radius r is released from rest at the top of a frictionless inclined plane of length s. एक सॉलिड स्फीयर जिसका मास m और radius कैपिटल R है, इसको रेस्ट से मीन्स इनिशियल वेलोसिटी इसका जीरो है, top of the frictionless incline plane, एक फ्रिक्शनलेस incline plane के टॉप से इस स्फीयर को रिलीज किया गया जीरो वेलोसिटी से, ठीक है। In case part A it rolls down the plane without slipping and in case B it slides down the plane. So दो पार्ट गिवन है। पार्ट ए में बोल रहा है कि ये जो स्फीयर है सॉलिड स्फीयर, ये रोल डाउन करता है विदाउट स्लिपिंग, और सेकेंड केस में इसी स्फीयर को ऊपर से, अ, रिलीज किया जाता है और ये slide down the plane, mean सिर्फ स्लाइडिंग होता है, इसमें रोलिंग नहीं होता है। फर्स्ट केस में rolls down the plane without slipping and second case में only slides down the plane, ठीक है। सो अगर ऐसा है तो पहला पार्ट आपको निकालना है, find the ratio of acceleration of the sphere in case A to that in case B, means case A में जो acceleration आएगा और केस बी में जो acceleration आएगा दोनों का ratio निकालना है, ठीक है। उसके बाद the ratio of velocity, the ratio of velocity when sphere reaches the bottom of the plane in case A that in case B, means अगर ये स्फीयर रोल करता है, रोल्स विदाउट स्लिपिंग, और डाउन में आता है, डाउन द incline, तो उसका वेलोसिटी क्या होगा, और अगर ये सिर्फ स्लाइड करता है तो वेलोसिटी क्या होगा, दोनों का ratio निकालना है। सिमिलरली स्फीयर को टॉप से बॉटम आने में कितना टाइम लगेगा फर्स्ट केस में और सेकंड केस में, इन दोनों का ratio निकालना है, ठीक है। सो आइए हम लोग इसको सॉल्व करते हैं। सो देखिए सबसे पहले देखिए कि incline plane मैं ड्रॉ करता हूँ। This is the incline plane having angle, say it is theta given, okay, this is ground, okay. Sphere इस तरह से है incline plane पर, सॉलिड स्फीयर है ये, सॉलिड स्फीयर, और इसको यहाँ से इनिशियल वेलोसिटी जीरो से रिलीज किया गया, ठीक है। सो पहले केस में, अ, रोलिंग विदाउट स्लिपिंग है, ठीक है। सो देखिए पार्ट ए में दिया हुआ है it rolls down the plane without slipping, but इस क्वेश्चन का एक प्रॉब्लम है, यहाँ पर देखिए फ्रिक्शनलेस incline plane गिवन है, ठीक है। जिस बुक से मैंने लिया है इस क्वेश्चन को, वहाँ पर फ्रिक्शनलेस incline plane गिवन है, बट प्रॉब्लम ये है कि देखिए अगर फ्रिक्शनलेस प्लेन आप मानिएगा तो इसका डाउन द प्लेन फोर्स इस पे क्या लगेगा, M G sine theta, okay, because vertically downward M G and perpendicular to the plane क्या होगा, perpendicular to incline plane M G cos theta, component जब एम जी का रिजॉल्व कीजिएगा, ठीक है, because this angle, this angle is theta, so this angle must be theta, ठीक है। So M G sine theta down the plane आएगा। सो देखिए अगर आपको रोटेशन चाहिए स्फेयर का, सो रोटेशन के लिए टॉर्क होना चाहिए, टॉर्क जो है ये नॉन जीरो होना चाहिए, जीरो टॉर्क अगर होगा तो रोटेशन नहीं होगा, ठीक है। टॉर्क नॉन जीरो होना चाहिए, मीन्स टॉर्क कोई ना कोई टॉर्क इसमें एग्जिस्ट करना चाहिए अबाउट द सेंटर, जो कि इसको रोटेट कराए, ठीक है। सो अगर आप इसको फ्रिक्शनलेस सरफेस मानिएगा सो इसका रोटेशन नहीं हो सकता है। क्यों नहीं हो सकता है? क्योंकि देखिए ये फोर्स जो एम जी साइन थीटा है इसके सेंटर से पास कर रहा है, सो इसका टॉर्क जब इसके सेंटर से लीजिएगा तो इस फोर्स के लिए रेडियस वेक्टर जीरो है, रेडियस वेक्टर जीरो है चूँकि सेंटर से पास कर रहा है, तो इसका आर क्रॉस एफ क्या होगा, टाउ जो है आर क्रॉस एफ ये जीरो होगा। क्यों? क्योंकि रेडियस वेक्टर जो है दिस इज जीरो, ठीक है। सो जीरो होगा तो टॉर्क नहीं होगा, सो टॉर्क नहीं होगा तो रोटेट नहीं कर सकता है, ठीक है। सो इसलिए फर्स्ट पार्ट के लिए अगर रोल्स विदाउट स्लिपिंग दिया है तो हम लोग मान लेते हैं कि सरफेस जो है फ्रिक्शन लेस है, सॉरी फ्रिक्शन, फ्रिक्शन सरफेस है, फ्रिक्शन लेना पड़ेगा। सो फ्रिक्शन मानते हैं एफ अप द प्लेन, ठीक है, ओके। देन अगर रोलिंग हो रहा है, रोल विदाउट स्लिपिंग दिया है, सो मान लीजिए इसका एंगुलर एक्सेलरेशन अल्फा है और linear acceleration down the plane A है, ठीक है। सो देखिए अभी इसमें हम लोग, आ, इसमें निकालना क्या है, एक्सेलरेशन हम लोग को निकालना है, तो सबसे पहले हम लोग सेंटर के अबाउट टॉर्क ले लेते हैं। सो टाउ क्या हो जाएगा, it is I alpha, I alpha, okay. और टॉर्क जब सेंटर के अबाउट लीजिएगा सो क्या आएगा, F then multiplied with the radius, this radius of the sphere equal to I alpha. तो सॉलिड स्फीयर है, सॉलिड स्फीयर के लिए, सॉलिड स्फीयर के लिए moment of inertia about the centre of rotation क्या होगा, two by five M R square. So it is two by five M R square, okay. और अल्फा का वैल्यू क्या हो जाएगा, alpha is A by R, ठीक है। क्यों? क्योंकि ये पॉइंट जो है ये रोलिंग विदाउट स्लिपिंग के केस में इसका अल्फा आर बैक डायरेक्शन में होगा, लीनियर एक्सेलरेशन आगे के डायरेक्शन में होगा। सो इस पॉइंट का अल्फा आर ए के बराबर होना चाहिए, अदरवाइज ये स्लिपिंग स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। सो अल्फा का value A equal to alpha R, okay. So alpha का वैल्यू जो है वो ए बाई आर हो जाएगा। सो यहाँ पुट कर दीजिए। सो देखिए फ्रिक्शन फोर्स का जो वैल्यू आएगा दिस इज आर, यहाँ डिनोमिनेटर में आएगा तो आर स्क्वायर हो जाएगा, cancel out. So it is two by five M A. This is the friction force. Value of friction force is two by five M A. But अभी तो acceleration आया नहीं। सो इक्वेशन ऑफ मोशन हम लोग लिखते हैं। सो इक्वेशन ऑफ मोशन लिखिएगा तो down the plane force is M G sine theta, okay, then minus back force, क्योंकि ये आगे की तरफ डाउन द प्लेन आ रहा है, so this force must be greater, minus F equal to M into A. देखिए फिर यहाँ पर इसमें गड़बड़ हो जाता है, <laughs> यहाँ पर हम स्मॉल एम लिए हुए हैं सब जगह, कैपिटल एम दिया हुआ है, कोई बात नहीं, आप इसको स्मॉल एम कर लीजिए, हम लोग स्मॉल एम ही लेके चलते हैं, ठीक है ना, स्मॉल एम ले लीजिए। So two by five M A, okay, ठीक है, इसको भी स्मॉल एम कर लीजिएगा, जो क्वेश्चन में दिया है मास स्मॉल एम लेके चलते हैं, ठीक है, दिस इज। सो देखिए अभी एम जी साइन थीटा का वैल्यू क्या हो जाएगा, फ्रिक्शन फोर्स को राइट में ले जाइए, एफ प्लस एम ए कर दीजिए, ठीक है, और एफ का वैल्यू जो है two by five M A है, अब plus M A already, so it is seven by five M A. So M G sine theta, M G sine theta is equal to seven by five M A. So M cancel out, so acceleration जो इस केस में आ जाएगा that is equal to five by seven, five by seven G sine theta, five by seven G sine theta इस केस में acceleration हमारे पास आ जाएगा, ठीक है, ओके। सो अभी सेकेंड केस में चलते हैं, जब यही स्फीयर सिर्फ और सिर्फ स्लाइड करेगा, सो देखिए सिर्फ और सिर्फ अगर स्लाइड करे ये स्फीयर, सो इसका सिर्फ और सिर्फ डाउनवर्ड फोर्स क्या होगा, एम जी साइन थीटा। सारा कंपोनेंट रिजॉल्व कर लीजिएगा, सिर्फ और सिर्फ एम जी साइन थीटा होगा। सो मान लीजिए इस एम जी साइन थीटा के कारण इसका जो acceleration जनरेट हो रहा है this is A one, okay. So M G sine theta equal to क्या हो जाएगा, M G sine theta equal to mass into acceleration, ठीक है। सो acceleration ए वन का जो वैल्यू आएगा this is equal to G sine theta, okay. So acceleration का जब रेशियो हम लोग निकालेंगे it is A by A one, है ना, मीन्स पहला पार्ट जो हम लोग सॉल्व करेंगे, find the ratio of acceleration of the sphere in case A to that in case B. So A by A one is equal to five by seven G sine theta divide by G sine theta, okay, this divide by this one, okay. So it is five by seven simply, है ना। सो acceleration का ratio A by A one जो आएगा this is five by seven, okay, quite simple it is, okay. Second part में आते हैं ratio ऑफ वेलोसिटी। सो देखो जीरो वेलोसिटी से स्टार्ट हुआ है, यहाँ भी जीरो वेलोसिटी है, ठीक है। सो ratio ऑफ वेलोसिटी जब ये बॉटम को रीच करता है तो मान लीजिए इसमें वेलोसिटी जो जनरेट हुआ दिस इज, uh, वी टू मान लीजिए, यहाँ पर जो वेलोसिटी जनरेट हो रहा है इसको वी वन मान लीजिए, ठीक है। जब स्फेयर यहाँ पहुँचता है बॉटम में, ठीक है, वी टू। सो देखो जीरो से स्टार्ट हुआ है तो इक्वेशन ऑफ मोशन हमारे पास क्या है, V square equal to U square plus two A S. So U का वैल्यू जीरो है, so V square equal to क्या हो जाएगा, टू ए एस। इसी में हम लोग पुट करेंगे, ठीक है। सो यहाँ वी वन हम लोगों ने माना है, सो पहला केस के लिए क्या हो जाएगा, V one, V one square equal to two A S, चूँकि यहाँ पर ए ही माने हैं हम लोग, और वी टू स्क्वायर जो हो जाएगा V two square equal to two A one S. Okay, length down the plane जहाँ से स्टार्ट किया ये एस गिवन है, सो हम लोग एस ही पुट करेंगे distance. Okay, so V one square by V two square क्या हो जाएगा, it is two cancel out, जब डिवाइड कीजिएगा so two S two S cancel हो जाएगा, it is A by A one, और ए बाई ए वन का वैल्यू कितना है, फाइव बाई सेवन है। Okay, so V one by V two कितना हो जाएगा, V one by V two, it is simply root over five by seven, ठीक है। सो ये आपका वेलोसिटी का रेशियो आ जाएगा, दिस इज एक्सेलरेशन का रेशियो, ठीक है। अब थर्ड पार्ट में आते हैं, सेम स्फीयर के लिए पहले केस में नीचे आने में, बॉटम आने में टॉप से कितना टाइम लगेगा और सेकंड में कितना टाइम लगेगा, दोनों का रेशियो निकालना है, ठीक है। सो क्या फॉर्मूला यूज करेंगे हम लोग, S equal to U T plus half A T square, ठीक है। सो अगेन यू जीरो है, so S equal to half A T square होगा, ठीक है। सो मान लीजिए पहला केस में हम लोग टाइम टी वन है, सो एस का वैल्यू क्या हो जाएगा, S equal to half A T one square, क्योंकि एक्सेलरेशन फर्स्ट केस में ए माने हैं, टाइम हम टी वन मान लेते हैं। सेकेंड केस में एस हो जाएगा half A one T two square, ठीक है। दोनों को डिवाइड कर दीजिए, दोनों को डिवाइड कीजिए, सो क्या हो जाएगा देखिए, एस कैंसल आउट, ठीक है। So it is one equal to A T one square by A one T two square. So इसका मतलब T one square by T two square जो टाइम का स्क्वायर का रेशियो होगा, this is T one square by T two square, so A one by A, A one by A ये आपके पास आ जाएगा, ठीक है। So T one by T two, T one by T two निकालेंगे, so it is root over A one by A, root over A one by A, okay. So root over A one by A कीजिएगा, सो यहाँ ए बाई ए वन देखिए फाइव बाई सेवन है, so it is root over seven by five, ठीक है। सो टाइम का जो रेशियो आएगा दोनों केस में ना, so this is root seven by five, ठीक है। सो एक ही क्वेश्चन है, सिंपल है, बट इसका तीन पार्ट है, ठीक है। तीनों पार्ट हम लोगों ने निकाला। सो एक बार फिर से इस न्यूमेरिकल को देख लीजिए।